गाजीपूर से सुभाष कुमार सीनियर क्राइम रिपोर्टर की रिपोर्ट जोला चाप डॉक्तरों के चक्कर में चली गई गर्भवती महिला की जान गाजीपूर बिर्नो ठानाक्षेत्र के जैरामपूर में स्रिष्टी हॉस्पिटल पर एक गर्भवती महिला की जोला चाप डॉक्तर के चक्कर में मौत हो गई प्राप जानकारी के अनसार जोती कनौजया पत्नी आशीश कनौजया निवासी मलेथी थाना दुल्लःपूर की गर्भवती महिला ने बीते दिन पेट में दर्द हुने के कारण इस हॉस्पिटल पर पहुँची ततपश्चात हॉस्पिटल के डॉक्तर ने ततकाल प्रभाव से ओप्रेशन किया ओप्रेशन के दौरान महिला ने एक बच्चे को जन्ग दिया ततपश्चात महिला की अगले दिन तबियत खराब हुने के कारण शारदा नारायन हॉस्पिटल मौ में रैफ़ कर दिया जयोती की लाश को लेकर स्रिष्टी हॉस्पिटल जयरामपुर में ले आकर रख दिया तथा इस हॉस्पिटल पर मौझूदा कर्मचारी मृत्यू जयोती कनौजया की लाश देखकर अस्पताल से डॉक्टर सहित कर्मचारी परार हो गये ततपश्चात मौत से गुसाय इलाज किया था जहां जोला चाफ डॉक्टर के इलाज के दौरान जयोती कनौजया को रक्त स्राव ज्यादा होने लगा तो तुरंत ऑप्रेशन करने लगा तभी मरीज की हालत ज्यादा खराब हो गई उसी दौरान परिजनों ने महिला को मौं हॉस्पिटल ले गए जहां उसकी मौत हो गई हालांकि नवजात बच्चा को बचा लिया गया जिल अधिकारी MP सिंग एवं मुख्य चिकित्सा अधिकारी हर गोविन सिंग के सक्त निर्देश के बाद भी बिर्नों क्षेत्र में जोला चाप डॉक्टरों की भरमार लगी है जोला चाप डॉक्टरों की भरमार तो क्षेत्र में है ही उससे ज्यादा बिना रजिस्ट्रेशन कराए मेडिकल स्टो भी खुला हुआ है यही तक सीमित नहीं है बलकि किसी हॉस्पिटल के यहां प्रैक्टिस कर खुद का हॉस्पिटल खोल लेना और डिलीवरी जैसा केस लेकर ओप्रेशन करना ऐसे ह हॉस्पिटल संचालकों की फित्रत बन गई है जिसकी आए दिन क्षेत्र में चर्चा का विश्य बना रहता है इस घटना के दौरान बिर्नो थानाध्यक्ष संतोष कुमार ने अपने हमराहियों के साथ हॉस्पिटल की तोड़फोर की सूचना मिलने पर ततकाल प्रभाव स से घटनास्थल पहुंचकर मामले को शांत कराया तथा प्रदर्शन कर रही लोगों को कार्रवाई करने के लिए आश्वस्त किया अब देखना है कि जोला चाप डॉक्टर जो हॉस्पिटल खोर रहे हैं और उनका कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है तो उनके ऊपर प्रशासन कितनी सक्त से सक्त कार्रवाई करेगी या स्वास्थ विभाग गोल माल कर फिर इस मामले को निप्ता देगी जिसकी खेत्र में चर्चा का विशे बना है प्रवाई करेगी जिसकी खेत्टारी में चर्चा करेगी तो उनके जड़ा है